Students, this is your maths class. Today we will start question number second. आज हम क्वेश्चन नंबर सेकंड करेंगे फाइंड द डिफरेंस. डिफरेंस का मीनिंग आपको पता होना चाहिए, डिफरेंस क्या होता है। डिफरेंस का मीन्स होता है माइनस। ये माइनस का साइन है, डिफरेंस मीन्स माइनस। हमने क्वेश्चन नंबर वन किया था, उसमें डिनोमिनेटर लाइक थे। लाइक डिनोमिनेटर्स क्या होते हैं? लाइक डिनोमिनेटर वो होते हैं जो बिल्कुल सेम होते हैं। जैसे यहाँ नाइन है तो यहाँ भी नाइन ही होगा, अगर यहाँ थ्री है तो ये भी थ्री ही होगा। लेकिन ये देखो, ये इसका सेवन बाय नाइन है, ये वन बाय थ्री है। इनके डिनोमिनेटर अलग अलग हैं। इन इन fractions के डिनोमिनेटर अलग अलग है, तो कौन सी टर्म हो गई? अनलाइक। ये अनलाइक fractions है। हमने जो क्वेश्चन नंबर फर्स्ट किया है वो लाइक fractions का किया है, ये अनलाइक फ्रैक्शन है। देखो सेवन बाय नाइन, इसका अनलाइक फ्रैक्शन वो फ्रैक्शन होते हैं जिसके डिनोमिनेटर अलग अलग होते हैं। देखो सेवन बाय नाइन और वन बाय थ्री दोनों के डिनोमिनेटर अलग अलग हैं, तो ये क्यों, कौन सी फ्रैक्शन है? अनलाइक फ्रैक्शन। ठीक है, अनलाइक फ्रैक्शन को पहले हम लाइक फ्रैक्शन बनाएंगे, फिर हम डिफरेंस कर सकते हैं। किसी चीज़ का डिफरेंस कैसे कर सकते हैं? पहले ये अनलाइक फ्रैक्शन को हम लाइक fractions बनाएंगे। लाइक फ्रैक्शन बनाने के लिए हम पहले लेंगे एलसीएम। तो फर्स्ट ऑफ ऑल हम लिखेंगे seven by nine minus one by three. अब हम नाइन एंड थ्री का एलसीएम लेंगे। LCM of nine and three, हम नाइन एंड थ्री का क्या लेंगे? एलसीएम। ठीक है, एलसीएम मैंने आपको सिखाया हुआ है पहले भी, नाइन और थ्री का। ठीक है, नाइन और थ्री टू के टेबल पे हो, नाइन और थ्री टू के टेबल पे डिवाइड होते हैं नहीं, तो अब हम क्या करेंगे? थ्री की टेबल से थ्री थ्री ज़ा नाइन, थ्री वन ज़ा थ्री, थ्री थ्री ज़ा नाइन। थ्री के टेबल पे नाइन कहाँ आता है? थर्ड नंबर पे। थ्री थ्री ज़ा नाइन, थ्री वन ज़ा थ्री। अब देखो थ्री वन ज़ा थ्री, यहाँ वन वन आ गया, मीन्स हमारा एलसीएम कंप्लीट हो गया। अब हम एलसीएम करेंगे, three multiply three, three three ज़ा नाइन, हमारा एलसीएम क्या आया? नाइन। ठीक है, अब हम क्या करेंगे, सेवन बाय नाइन लिखेंगे सबसे पहले और वन बाय थ्री जो गिवन fractions हैं उनको लिखो। हमारा एलसीएम क्या है? नाइन। नाइन। अब हमें दोनों डिनोमिनेटर को नाइन बनाना है, ये तो ऑलरेडी नाइन है, तो हम इसको क्या करेंगे? वन से मल्टीप्लाई। ये तो खुद पहले से ही नाइन है, हमें एलसीएम के इक्वल दोनों डिनोमिनेटर को लेकर आना है। ये डिनोमिनेटर तो पहले से ही एलसीएम के इक्वल है, तो हम इसको वन से ही मल्टीप्लाई करेंगे। नाइन वन ज़ा नाइन, सेवन वन ज़ा सेवन, सेवन बाय नाइन। थ्री को किस नंबर से मल्टीप्लाई करूँ कि वो एलसीएम के इक्वल हो जाए, मतलब नाइन के इक्वल हो जाए। थ्री को थ्री से मल्टीप्लाई करो, थ्री थ्री ज़ा नाइन। ये देखो थ्री के टेबल पे नाइन आता है, हाँ आता है। कौन से नंबर पे? थ्री पे। थ्री थ्री ज़ा नाइन।
थ्री, थ्री वन ज़ा थ्री। देखो दोनों fractions के डिनोमिनेटर क्या हो गए, सेम। अब इनका डिफरेंस हम कर सकते हैं। Therefore seven by nine minus three by nine. मैंने एलसीएम क्यों लिया? इन दोनों के डिनोमिनेटर को सेम करने के लिए। जब तक डिनोमिनेटर सेम नहीं होंगे मैं डिफरेंस नहीं फाइंड आउट कर सकती हूँ। अब ये दोनों के डिनोमिनेटर सेम है तो मैं कॉमन डिनोमिनेटर ले सकती हूँ। क्या ले सकती हूँ नीचे? कॉमन डिनोमिनेटर। ये मैं पहले भी आपको कंसेप्ट करा चुकी हूँ। और न्यूमिरेटर में सेवन माइनस थ्री, सेवन में से थ्री माइनस करो, आंसर क्या आएगा? फोर, फोर बाई नाइन। ठीक है, ये आपका आंसर हो गया। एक पार्ट में आपको और करा कर, कर कर दिखाती हूँ। देखो सेकंड वन है ten minus two by five. ये देखो ये इससे कैसे डिफरेंट है। टेन के बाय में कुछ नहीं है, मतलब टू का तो डिनोमिनेटर फाइव है, टेन का डिनोमिनेटर कुछ नहीं है। जिसका डिनोमिनेटर हमें गिवन ना हो उसके बाय में हम वन लगा लेते हैं। जैसे देखो ten minus two by five, two by five का तो डिनोमिनेटर हमें फाइव दिया हुआ है, लेकिन टेन का डिनोमिनेटर नहीं है, टेन ओनली न्यूमिरेटर है। जिसका डिनोमिनेटर हमें गिवन नहीं होता हम उसके बाय में वन लगा देते हैं। क्या लगा देते हैं? उसका डिनोमिनेटर वन बना देते हैं। ठीक है, ये अब वन है, ये फाइव है, दोनों डिनोमिनेटर अलग अलग है। मीन्स ये कौन सी फ्रैक्शन है? अनलाइक फ्रैक्शन। अनलाइक फ्रैक्शन कौन सी फ्रैक्शन होती है? जिनके डिनोमिनेटर कॉमन नहीं होते, जिनके डिनोमिनेटर सेम नहीं होते। तो अब हम क्या करेंगे, इन अनलाइक फ्रैक्शन का सबसे पहले एलसीएम लेंगे। एलसीएम क्यों लेंगे? इनको लाइक बनाने के लिए, ताकि मैं डिफरेंस कर पाऊँ। ये डिफरेंस, डिफरेंस का साइन क्या होता है? ये वाला। ठीक है, डिफरेंस का मीन्स होता है माइनस। अब मैं क्या करूँगी, सबसे पहले LCM of one and five, मैं वन एंड फाइव का क्या लूँगी? एलसीएम। ठीक है, पहले मैं वन और फाइव का एलसीएम लेकर आपको दिखाती हूँ। वन और फाइव, ठीक है, फाइव के, फाइव के टेबल में देखो ये वन तो वैसे ही रहेगा, वन, फाइव वन ज़ा फाइव, ये वन आ गया, वन वन ज़ा वन। ठीक है, LCM five multiply one, five one ज़ा फाइव, फाइव वन ज़ा फाइव। ठीक है, तो मेरा एलसीएम क्या हुआ? फाइव। अब मुझे क्या करना है, टेन, टेन का डिनोमिनेटर हमें क्या लिया है? वन। ठीक है, ten by one, two by five. अब मुझे एलसीएम के इक्वल डिनोमिनेटर लेकर आना है। मुझे क्या करना है, एलसीएम के इक्वल डिनोमिनेटर लेकर आना। एलसीएम है फाइव और ये क्या है हमारा डिनोमिनेटर वन, तो वन को फाइव बनाने के लिए, मतलब एलसीएम के इक्वल लाने के लिए किससे मल्टीप्लाई करूँ, वन को किससे मल्टीप्लाई करनी पड़ेगी, फाइव। जिस नंबर से हम डिनोमिनेटर में मल्टीप्लाई करते हैं उसी नंबर से हमें न्यूमिरेटर में मल्टीप्लाई करना होता है। टेन फाइव ज़ा फिफ्टी, फाइव वन जा फाइव, ठीक है। अब ये फाइव है और ये भी फाइव है, दोनों सेम है, मतलब मुझे यहाँ पे मल्टीप्लाई करने की नीड नहीं है। मेरा एलसीएम और डिनोमिनेटर दोनों सेम है, तो यहाँ वन और वन, मुझे वन से ही मल्टीप्लाई करने पड़ेगी क्योंकि दोनों सेम ही है, ठीक है। टू वन ज़ा टू, फाइव वन ज़ा फाइव, क्या है ये? टू वन ज़ा टू और फाइव वन ज़ा फाइव। अब दोनों के डिनोमिनेटर क्या हो गए? सेम। जब दोनों के डिनोमिनेटर सेम हो गए हैं तो अब मुझे क्या, मैं क्या कर सकती हूँ, इनका डिफरेंस कर सकती हूँ। कैसे करूँगी मैं इनका difference? Five by fifty by five minus two by five, ठीक है। फिफ्टी बाई फाइव और माइनस टू बाई फाइव, इन दोनों का एलसीएम लेना तो क्या देखो अब कैसे करूँगी इनका डिफरेंस, दोनों के जो डिनोमिनेटर हैं वो क्या है? कॉमन, तो एक ही बार लिख सकती हूँ मैं इनको, दोनों के डिनोमिनेटर क्या है? कॉमन, तो मैं इन दोनों को एक ही बार लिख सकती हूँ। तो मैंने यहाँ पे दोनों के डिनोमिनेटर कॉमन की वजह से यहाँ पे क्या लिख दिया? Five. Fifty minus two, numerator में क्या करूँगी? Fifty minus two, forty eight by five, ये मेरा आंसर है, फोर्टी एट बाई फाइव, ठीक है। इसी तरह से आपको ये सम करने हैं, जिसका डिनोमिनेटर आपको गिवन नहीं हो उसको आप वन मानोगे, ठीक है, और फिर ले लोगे LCM. Thank you, have a nice day.